सब्सक्राइब करें Jumma Kitchen को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आपके पास सबसे पहले फ्री में पहुंचें।
Hello friends, welcome to Jumma Kitchen. आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं चिकन मलाई कबाब या चिकन मलाई cutlets. बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार ये कबाब बनते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है एक प्रेशर कुकर और इसके अंदर मैं डाल देती हूँ ये ½ kg boneless chicken. ये ब्रेस्ट का पीस है और छोटे छोटे साइज़ की इसकी बोटियाँ बनी हुई हैं। ये फ्रीज़र में रखा हुआ था तो थोड़ा सा जमा हुआ है, अभी अच्छे से थॉ नहीं हुआ है, तो मैं ऐसे ही डाल देती हूँ, अभी ये घुल जाएगा। इसके अंदर सबसे पहले मैं डाल देती हूँ 1 कप पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा। साथ ही में हम डाल देते हैं 1 टीस्पून नमक और 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अब लिए हैं मैंने 4 मीडियम साइज के आलू, ये देख लीजिए इस तरह से, और इनको मैंने अच्छे से धो लिया था। आलू के हम 2 पीसेस कर लेंगे और इस तरह से प्रेशर कुकर में इनको भी रख देते हैं ताकि ये भी साथ में ही बॉईल हो जाए। तो 4 पीसेस हैं, अच्छे से धुले हुए हैं और ज़्यादा बड़े नहीं है, मीडियम ही साइज के हैं। ये रख देती हूँ। तो अब बस हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देते हैं और मीडियम फ्लेम पर हम इसको 1 सीटी लेंगे। फिर हम इसकी गैस को बंद कर देंगे और जब हमारा प्रेशर कुकर ठंडा हो जाएगा फिर हम इसको खोलेंगे। तो देखिए आलू हमारे हो गए हैं, तो इनको हम एक प्लेट में अलग निकाल लेते हैं और इनको जब ये थोड़े ठंडे हो जाएंगे हम छील कर मैश कर लेंगे। वो मैं अभी दिखाती हूँ, पहले आलू निकाल लेती हूँ। हमने अपनी गैस को दोबारा ऑन कर लिया है क्योंकि इसमें अभी काफ़ी पानी है, तो इसको अब हम खोल कर ड्राई कर लेते हैं। जब तक हमारे चिकन का पानी ड्राई हो रहा है हम आलूओं को छील के मैश कर लेते हैं। तो गरम गरम आलूओं को हम मैश कर लेते हैं। तो देखिए बहुत ही थोड़ा सा चिकन में पानी बचा है और साथ में मैं इसको इस तरह से तोड़ती भी जा रही हूँ क्योंकि हमें इसे श्रेड करना है। तो बस कुछ सेकंड और ये हो जाएगा। तो देखिए हमारे चिकन का पूरा पानी ड्राई हो गया है और ये इस तरह से मैंने इसको काफ़ी हद तक श्रेड भी कर लिया है। तो बस इसको एक बोल में मैं निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए चिकन को मैंने गरम गरम को ही इस तरह से स्पून की हेल्प से मैश कर लिया है, इसके को श्रेड कर लिया है और जो थोड़ा बहुत बचेगा वो मैं हाथ से कर लेती हूँ। अब गरम है तो इजीली हो जाएगा इस तरह से।
देखिए इस तरह से चिकन श्रेड हो गया है, बहुत ही आसानी से हो जाएगा अगर गर्म है तो। अब डाल देते हैं इसके अंदर हमारे उबले हुए आलू और दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब बनाते हैं हम कटलेट्स और डालते हैं इसमें कुछ स्पाइसेस। तो ये ली हैं मैंने 3 बारीक कटी हरी मिर्चें और ये तकरीबन 1/4 कप लिया है बारीक कटा हरा धनिया, ये हम इसमें डाल देते हैं। बहुत ज़्यादा इसमें स्पाइसेस नहीं डालेंगे, हल्के फुल्के ही डालेंगे, वरना इसका फ्लेवर जो होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। अब डाल देते हैं कुछ सूखे मसाले। तो ये लिया है मैंने 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1/4 टीस्पून नमक। नमक हम 1 टीस्पून पहले भी डाल चुके हैं। 1 टीस्पून मैंने लिया है भुना और कुटा हुआ ज़ीरा और 1 टीस्पून मैंने लिया है सफ़ेद मिर्चों का पाउडर। अगर आपको मिल जाए तो डाल दीजिएगा, वरना आप इसकी जगह ब्लैक पेपर पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है ये दूध की मलाई। तो ये दूध की मैंने फ्रेश मलाई ली है 3 टेबलस्पून भर के। आप चाहें तो ये डाल दें या फिर आप चाहें तो जो पैक वाली क्रीम होती है फ्रेश क्रीम वो भी डाल सकते हैं। ये सभी चीज़ें मैं डाल देती हूँ और अच्छे से अब मैं इसको हाथ से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देख लीजिए हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है। तो कटलेट्स की कोटिंग के लिए हमने ले लिए हैं 2 अंडे और इसमें डाल देते हैं हम 2 चुटकी नमक और अंडों को हम अच्छे से फेंट लेते हैं। और साथ ही में हमने लिए हैं ब्रेड क्रम्स। तो ये दिखा देती हूँ, ये मैंने ब्रेड क्रम्स लेके एक प्लेट में डाल दिए हैं। ब्रेड क्रम्स आप कोई भी ले सकते हैं, बाजार वाले ड्राई ब्रेड क्रम्स ले सकते हैं और अगर वो नहीं मिले तो फिर ब्रेड को मिक्सी में डाल के आप उसको पीस लीजिए, ब्रेड क्रम्स बन जाएंगे। तो आइए हम कटलेट्स बनाना शुरू करते हैं। हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है मैंने, तो ये थोड़ा सा हम एक पोर्शन ले लेते हैं अपनी पसंद के हिसाब से, ना बहुत बड़े ना छोटे, इस तरह से अपनी पसंद के हिसाब से बना लीजिएगा। ये देखिए, अब सबसे पहले हम करेंगे इनको अंडे में डिप। तो ये अंडे में डाल देती हूँ दोनों तरफ से, इस तरह से ये कोट कर दिया है। अब डालते हैं हम इसको ब्रेड क्रम्स में। देख लीजिए, तो सूखे हाथ से ब्रेड क्रम्स में हम इसको रोल कर देते हैं। ये देखिए, तो बस ये हमारा एक कटलेट रेडी हो गया है। इस तरह से मैं सभी बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए आधा किलो चिकन और 4 मीडियम साइज़ के आलूओं में हमारे कितने ज़्यादा कटलेट्स बन गए हैं। तो कम से कम ये 21-22 कटलेट्स थोड़े अच्छे ही साइज़ के, ज़्यादा छोटे नहीं बनाए हैं मैंने, इस साइज़ के बन गए हैं। अब इस स्टेज पर आप चाहें तो इनको फ्रीज़ कर सकते हैं। तो एक एयर टाइट कंटेनर लें और उसके अंदर इनको फ्रीज़र में रख सकते हैं, आराम से ये एक महीने चल जाएंगे। लेकिन मैं इनको अभी फ्राई करने वाली हूँ, तो उसके लिए मैंने पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है। तो ऑयल हमारा मीडियम हॉट होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा। वैसे तो हमारे मिक्सचर में जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो पहले से पके हुए हैं। तो बस ये टेम्परेचर ठीक है, मैं डाल देती हूँ अपने कटलेट्स थोड़ी थोड़ी दूरी पर। बस अब इनको हम दोनों साइड से अच्छे से कलर देने तक फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। तो बस मीडियम फ्लेम पर मैं इनको पकने देती हूँ, एक साइड पर से कलर आ जाएगा तो इनकी साइड चेंज कर दूंगी। 2 से 3 मिनट हो गए इनको फ्राई होते हुए। अब हम इनकी साइड को चेंज कर देते हैं हल्के हाथ से। देख लीजिए आप, इस तरह से दूसरी साइड पे भी हम कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए कटलेट्स पर हमारे कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। अब बस हम इनको निकाल लेते हैं। देखिए आप, ज़बरदस्त हमारे कटलेट्स तैयार हो गए हैं। इनको एक टिश्यू पर निकाल लेती हूँ। तो ये सब निकाल लिए हैं। इसी तरह से मैं बाकी के कटलेट्स भी फ्राई कर देती हूँ। तो देखिए तैयार हैं हमारे चिकन मलाई cutlets, बहुत ही ज़बरदस्त बने हैं। तो इस रमज़ान ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।